हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? बढ़िया हैं? ठीक है। तो कल हमने डिस्कस किया था एसिड बेस के बारे में, है ना? एसिड बेस के बारे में हमने क्या क्या पढ़ी थी बातें? क्या क्या बातें पढ़ी थी? एसिड वो होते हैं जो कि H plus देते हैं, बेस वो होते हैं कि जो OH नेगेटिव देते हैं, ठीक है ना? और स्ट्रॉन्ग एसिड कौन से होते हैं? स्ट्रॉन्ग एसिड वो होते हैं कि जब आप उसको डिजोल्व करते हो, किसको? जब उसको आप डिजोल्व करते हो पानी में, तो फाइनली आपके पास में क्या होते हैं, H plus जो होगा और जो भी आयन होगा वो कम्प्लीटली आ जाएगा, मॉलिक्यूल्स नहीं आएंगे। जो आपके पास में होंगे कौन से, वीक एसिड्स, वो कौन से होंगे जिसमें मॉलिक्यूल्स और आयंस दोनों प्रेजेंट होंगे, ठीक है। उसके बाद हमने कुछ रिएक्शंस की बात की थी, तो मैंने आपको बताया था कि जब भी एसिड बेस के साथ में रिएक्ट करेगा तो 101% सॉल्ट तो बनेगा ही बनेगा, वाटर भी बनेगा, उसके साथ में बाई प्रोडक्ट भी कुछ बन सकता है। जैसे कार्बोनेट के साथ में वो क्या बना रहा था, CO2 बना रहा था। और अगर नॉर्मली आपके पास में strong acid strong base react करेंगे तो क्या बनाएगा, सॉल्ट प्लस वाटर, यही सब चीज़ें थी, ठीक है। रिएक्टिविटी सीरीज से जो भी मेटल हमारे पास में हाइड्रोजन से ऊपर की तरफ प्लेस करेगी वो क्या करेगी, यहाँ पे आपके एसिड से हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर देगी, ठीक है ना। ये सब चीज़ें हमने सीखी थी, वो भी डाइल्यूट से। फिर उसके बाद में हमने बात की थी पीएच की। पीएच क्या बताता है? पीएच आपको बताता है कि आपका एसिडिक है या बेसिक है, क्या सॉल्यूशन एसिडिक है या बेसिक है। जहां पे हम बात करते हैं pH is equal to minus का लॉग H plus की कंसंट्रेशन। इसका एक बस छोटा सा ही ओवरव्यू है जो कि आपकी CBSE बोर्ड ने पूछा है, बट फिर भी थोड़ा बहुत चलो हम पढ़ा देते हैं एक्स्ट्रा में, कोई उसमें दिक्कत नहीं है। जैसे हम बात करें कि हल्दी, मैंने कल भी बताया था कि हल्दी क्या होती है, एक हाउस होल्ड में इंडिकेटर होती है। A stain of the turmeric based food spills on the white cloth becomes reddish brown when soap is scrubbed on it. यही चीज मैंने आपको कल बताई थी कि आपकी जो शर्ट है वो वाइट कलर की है, उस पर हल्दी लग चुकी है, अगर आप उसको किससे धो रहे हैं, साबुन, साबुन हमारे यहाँ साबुन बोलते हैं उनको, ठीक है, साबुन से धो रहे हैं, वॉशिंग पाउडर निरमा, ये भी होता है एक, है ना, चलो कोई बात नहीं, जो भी होता है उससे हम अगर धोते हैं तो वो रेडिश ब्राउन टाइप का आपको दिखाई देता है, क्योंकि यहाँ पे एसिड बेस की क्या होती है, रिएक्शन होती है। Soap is basic in nature and changes the color of turmeric stain. It turns yellow again when the cloth is washed with the plenty of water. बात आ गई समझ में, ठीक है ना। आप इसको अगर खूब सारे पानी के साथ में भी धोगे तो ये किसमें चेंज हो जाएगा, पीलेपन इसका वापस आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि आपने क्या किया है, जैसे जैसे इसको वाटर के साथ में रिएक्ट करवाया है वैसे वैसे वो क्या होगा, डाइल्यूट होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है ना, डाइल्यूशन की वजह से ऐसा होता है। ओके, चलिए अब क्या है, red cabbage extract give the colour of acidic solution yellow in the basic. Red cabbage कौन सी होती है, कौन सी होती है बेटा, कैबेज क्या होती है, कैबेज, पत्ता गोभी, पत्ता गोभी जो होती है ना वो वाली, उसमें भी एक स्पेशल टाइप आता है रेड कैबेज का, लाल कलर की आती है। अपने तो यहाँ है ना वो ग्रीनिश आती है, एक इसमें रेड कलर की आती है जो कि अमीर लोग खाते हैं, ये कह सकते हो आप, ठीक है। वो भी onion has a character smell in basic solution like NaOH there is the no smell, basic solution में इसकी कोई स्मेल नहीं होती है। Acids however do not destroy the smell of, मतलब क्या है बताओ, क्या है इस लाइन का मतलब क्या है अंग्रेजी में जो लिखी हुई है? Acids however do not destroy the smell of, मतलब क्या है? एसिड जो है आपके अनियन की जो स्मेल होती है उसको डिस्ट्रॉय नहीं करता है, यही मतलब है ना इसका। अब आप कहोगे सर ऐसा कैसे होता है, घर में प्याज खाते हो, सलाद खाते हो, खाते हो ना, दबा के खाते हैं सर, दबा के, उसके ऊपर नींबू निचोड़ते हो, क्या नींबू डालने से क्या आपके अनियन की स्मेल खत्म हो जाती है? आती है ना फिर भी, कितना भी नींबू डाल के खा लो, अगर ऐसा होता तो हर बंदा नींबू डाल के अच्छे से प्याज खाता और बाहर जाके था, हैप्पीडेंट खाने की उसको ज़रूरत नहीं पड़ती, सौंफ खाने की। आप जानते हो ना जब आप प्याज वगैरह खा लेते हो तो मुंह से बहुत ही खतरनाक किस्म की, है ना, समझ पा रहे हो, कितनी अच्छी, मतलब यूं पड़ोसी को पता चल जाता है प्याज खा के आया है, है ना। महंगाई के अंदर प्याज खाया करो, महंगाई में तब लगे कि हाँ रिच फैमिली है। ओके, तो ये सब बातें थी। Vanilla extract has a pleasant smell in the acidic solution, in basic solution there is the no smell. Vanilla क्या होता है? एक फ्लेवर ही होता है, है ना, वनीला फ्लेवर, आइसक्रीम आइसक्रीम आती है वनीला की, है ना, तो वो एसिडिक सॉल्यूशन में उसकी स्मेल बहुत अच्छी लगती है ना। तो आइसक्रीम लाते हो उसकी स्मेल नहीं आती है आपको वनीला की? कभी देखना स्मेल आती है, बहुत गजब की स्मेल होती है उसकी। लेकिन जब आप उसी को बेसिक के साथ में यूज़ करते हो ना वनीला को, नहीं आती। ये आपके क्या है, एक तरह का मतलब ये कह सकते हो कि आप देखना जाके आज जाना शाम को आराम से आइसक्रीम खाना, उसको सूंघना ज़्यादा और खाना कम, हाँ स्मेल आ रही है कि नहीं आ रही है, ठीक है ना, ज़रूर करके देखना बेटा। और एक मेरे को भी ला के देना कि सर आप भी चेक करके बताओ, मैं टेस्ट करके बताऊंगा टेस्ट कैसा है। ओके, अब कॉमन इंडिकेटर कौन से हैं वो आप देख सकते हो, कौन कौन से होते हैं, ये आपके इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट कैसे है? क्योंकि आगे जाके आप जब बड़े हो जाओगे, आज से पाँच छः महीने बाद आप बड़े हो जाओगे, ठीक है ना, आप किस में आ जाओगे, ग्यारहवीं क्लास में आ जाओगे, तब आपको इनसे बहुत ज़्यादा मतलब होने वाला है। किससे? लिटमस से। लिटमस क्या करता है? इंडिकेटर है एसिड बेस को, याद रखना लिटमस को याद करने का सबसे बढ़िया काम। अनिल कपूर का नाम सुना है?
उसकी तरह ही एक नाम आता है अनिलाक्षा, अनिलाक्षा। अच्छा एक बात तो थोड़ा सा हिंदी से ट्रिक है ये और कुछ नहीं है। एसिड को क्या बोलते हैं हिंदी में, पता है? ढीला है ये, ढीला बहुत है मेरे, ध्यान रखना, निकलता बहुत जल्दी है। अम्ल बोलते हैं बेटा, अम्ल। एसिड को तेजा, अरे यार हद है। एसिड जो होता है उसको हिंदी में उसका नाम होता है अम्ल। क्या होता है? अम्ल। और बेस का हिंदी में नाम होता है क्षार। बात आ गई समझ में? तो अब देखो अम्ल जो है वो नीले कलर को लाल कलर में बदल देता है, ब्लू टू रेड होता है ना। और आपका बेस जो होता है वो रेड को ब्लू में चेंज करता है, करता है कि नहीं? होगी ना अच्छी वाली ट्रिक, याद रहेगी, जन्मों जन्मों तक नहीं भूलोगे, रात को दो बजे भी पूछ ले जाए, ठीक है ना। खैर मैं नहीं पूछूँगा। मिथाइल ऑरेंज वगैरह ये भी बेटा क्या है आपके इंडिकेटर हैं जो कि आपको बताते हैं कि बेसिक मीडियम है या एसिडिक मीडियम है। आपको जो याद रखना है वो यही रखना है कि एसिड में methyl orange pink colour show करता है, जबकि जब आपका बेस होगा तो yellow colour. Phenolphthalein acidic medium में कोई काम नहीं करता है, जबकि यहाँ पे कौन सा देता है, डीप पिंक कलर देता है, ठीक है ना। मिथाइल रेड जो है आपके अभी काम नहीं आएगा, मिथाइल रेड अभी काम नहीं आएगा। स्पेशली जो है वो तीन काम आने वाले हैं आपके, इस चीज़ को आप ध्यान में रखना, क्योंकि जब आप इसको पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा ऐसा क्यों होता है, ठीक है। चलिए आगे चलें, इधर से चलना है। चलो बच्चा आगे देखो क्या है इसमें। Universal indicator, it is a mixture of the indicator which gave a gradual change in various colour. एक यूनिवर्सल इंडिकेटर भी होता है जो कि क्या करता है, आपके पास में खूब सारे इंडिकेटर्स का एक मिक्सचर होता है, ठीक है, उसको आप रख दो। अब वो टाइम टाइम के साथ में अपनी क्या है कहते हैं कलर शो करता जाएगा, उसके अकॉर्डिंग आपको पता चल जाएगा कि कितनी पीएच है, कितना एसिडिक है, कितना बेस है, वही चीज़ यहाँ पे होती है। बात आ रही है समझ में? ये होता है आपका क्या, यूनिवर्सल इंडिकेटर। बात आ गई समझ में? इसमें किसी को दिक्कत नहीं है। अब ये देख सकते हो येलो, पिंक, रेड, जैसे जैसे एसिडिटी इंक्रीज हो रही है मतलब एसिडिक स्ट्रेंथ बढ़ रही है, वैसे वैसे जैसे जैसे बेसिक स्ट्रेंथ बढ़ रही है, तो ये देख लो इंडिगो, वॉयलेट वगैरह। बात आ रही है समझ में यहाँ पे? चलें आगे। ये है आपके पास में पीएच वैल्यू, इसको आपको याद नहीं रखनी है, ये सिर्फ और सिर्फ आपके नॉलेज को बढ़ाने के लिए यहाँ पे ली गई है, इसको आपको याद नहीं रखनी है, मत रखना बिल्कुल भी इसको याद, ठीक है ना, इसको याद नहीं रखनी है, बस थोड़ा सा आपको नॉलेज बढ़ाने के लिए बताई गई कि किसकी पीएच कितनी होती है। अच्छा इसमें ये बताओ मेरे को बेसिक कौन कौन से हैं, देख के बताओ मेरे को बेसिक कौन कौन से हैं।
बेसिक कौन कौन से हैं इसमें? चलो मैं इधर हो जाता हूँ, बताओ मेरे को बेसिक कौन कौन से बेटा। अमोनियम हाइड्रोक्साइड बेसिक है, सोडियम हाइड्रोक्साइड बेसिक है, समुद्री जल ठीक है, बस बाकी बचे हुए ये क्या होता है? न्यूट्रल होता है। वेरी गुड। ये सारे के सारे क्या हैं, जिस जिस पे मैं लगा रहा हूँ, ये सारे के सारे हैं बेसिक इन नेचर, और जो बचे हुए हैं वो कौन से होते हैं? एसिडिक इन नेचर। ठीक है बेटा, आगे बात समझ में, चलें आगे प्रोसीड करें। ये रहा आपका। अब आपको इम्पोर्टेंस बतानी है कि पीएच की क्या-क्या इम्पोर्टेंस होती है। कोई बता सकता है मेरे को क्या-क्या पीएच की इम्पोर्टेंस होती है हमारी लाइफ में, डेली लाइफ में क्या होती है बताओ? हैं? फार्मर को जरूरत होती है, आपको जरूरत नहीं है? अच्छा, सिर्फ फार्मर का पता है आपको? हाँ जी, एग्जैक्टली, वो भी है। फूड आपका डाइजेस्ट हो रहा है, वहाँ पे भी पीएच का तो रोल है ही ना। आपके लीवर के अंदर क्या है? एसिड है, एचसीएल होता है, पता है ना, बहुत ज़्यादा कंसनट्रेटेड होता है। यही सब चीज़ें हमने पढ़ी है आज तक। अब देखो, अब वन बाय वन इसके पीएच का क्या रोल है। आपसे पूछा जा सकता है कि पीएच के जो है कमर्शियल यूज़ बताओ या डेली लाइफ में यूज़ बताओ, तो क्या होगा? PH and plant. Proper pH आपके सोइल को क्या रहती है? रिक्वायर्ड रहती है। जो आपकी मिट्टी है ना, उसकी प्रॉपर पीएच अगर नहीं होगी तो प्लांट को ग्रोथ नहीं मिलेगी। यानी जो उसकी पीएच है या उसकी एसिडिटी या एल्कलाइनिटी जो भी उसकी ज़रूरत है वो उसको प्रॉपर मेंटेन करना ज़रूरी है। तो उसके लिए आपने देखा होगा कि जो फार्मर्स हैं, जैसे ही आपकी, अ, ये जो भी फसल है वो फसल अगर एक बार काट दी या नई फसल जब भी वो बोते हैं तो उससे पहले वो क्या करते हैं, उसके अंदर कुछ ना कुछ अपने, अ, मिनरल्स को अलग तरीके से डालते हैं, जैसे यूरिया वगैरह का यूज़ करते हैं पानी के साथ में। तो उससे क्या होता है कि आपकी जो मिट्टी है उसकी क्या रहती है, पीएच मेंटेन्ड रहती है। जब पीएच मेंटेन्ड रहेगी तो ऑब्वियसली जो आपके प्लांट्स है या जो आपकी फसल है, जो आपकी क्रॉप है, उसको प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे। प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे कहाँ से? सोइल से, और वो अच्छे से ग्रोथ कर जाएगी। बात समझ में आई? ठीक है ना। तो इस तरह से आपकी अगर प्रॉपर पीएच मेंटेन होती है तो वो क्या करती है, हेल्थी ग्रोथ ऑफ प्लांट्स के लिए रिक्वायर्ड होती है। ज़रूरी नहीं है कि वो खूब सारा ही बेसिक हो और बहुत ज़्यादा क्या हो, एसिडिक हो। तो प्रॉपर पीएच आपको मेंटेन करनी होती है, वो फार्मर्स को पता होता है कि उसको कितना इसमें यूज करना होता है, ठीक है ना। आगे चलें, सेकंड जो आता है pH in the digestive system, ये क्या होता है, human body secretes hydrochloric acid, ये पता है आपको, है ना। हाइड्रोक्लोरिक एसिड को क्या करता है, सीक्रेट करता है। Which acid is in digestion, जो कि डाइजेशन का काम करता है, ठीक है ना। ये एसिड तो है हमारा जो कि डाइजेशन का काम करता है। अब हाइपर एसिडिटी क्या होती है, the condition of excess acid in the stomach, यानी स्टोमक में बहुत ज्यादा आपका एसिड क्या हो चुका है, प्रोड्यूस हो चुका है, तो वो क्या हो गया है, हाइपर एसिडिटी हो चुकी है। और hyper acidity can be cured by the taking anti tablet और सस्पेंशन, जेलुसिल वगैरह आती है ना, नहीं पता ये क्या होता है, ये क्या होता है, यस या नो, नहीं पता। डाइजीन, डाइजीन सुना होगा, इनो सुना होगा, उसके अलावा और कौन से आते हैं, हाँ मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, घर पे अगर चूना पानी हो तो उसको पी लो, है ना, चूने का पानी वही होता है ना, उसको पी सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, एल्कलाइन होता है वो। हाइपर एसिडिटी का मतलब क्या हुआ, हाइपर एसिडिटी का मतलब क्या होता है, स्टमक में अगर आपका जो एसिड है वो ज़्यादा सीक्रेट हो गया, ज़्यादा सीक्रेट तो उसकी वजह से क्या होता है, आपके यहाँ पे इस पोर्शन पे आग सी लगने लग जाती है काफ़ी बार। जिस भी कैंडिडेट को ये फील हुआ होगा, जनरली मेरे को रहती है प्रॉब्लम ये, इसलिए मेरे को पता है बहुत अच्छे से। ये यहाँ पे जलन होती रहती है काफ़ी देर तक। फिर क्या होता है, या तो पानी पियो या फिर कोई टैबलेट लो, जैसे पेन टैब वगैरह जो काफ़ी आती है। उसके अलावा जो आती है आपकी डाइजिन, ये क्या होती है, बेसिक नेचर की होती है। एक्चुअल में करती क्या है, ये आपके स्टमक में जाती है, जो भी एक्सिस में आपका सीक्रेट हुआ है, जो एसिड है, उसके क्या करता है, एच प्लस आयन को वो न्यूट्रल कर देती है। तो जितना एसिड लेवल से ऊपर था वो क्या होता है, लेवल मेंटेन हो जाता है, बाकी का न्यूट्रल हो जाता है। ऊपर जो था वो क्या हो जाता है, न्यूट्रल, और जितना रिक्वायर्ड है वो आपके स्टमक में रहता है। थोड़ी देर बाद में आप कहते हो यस मेरे यहाँ पे जलन लगना बंद हो चुकी है, मतलब एसिडिटी खत्म हो चुकी है। बात आ रही है समझ में? तो ये चीज़ें होती है जो कि हम डेली लाइफ में यूज़ करते हैं। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया हो गया, और भी कई चीज़ें हैं उसके अंदर। इसलिए ही अगर आपको पता हो, जब एसिडिटी होती है तो आपको खट्टा खाने को मना किया जाता है कि आप खट्टा मत खाओ, क्योंकि वो एसिड को ही बढ़ा रहा है अंदर, खट्टापन जो है, ठीक है ना। तो इस चीज़ों के लिए मना किया जाता है, और कोई बात नहीं है। और दूध वूध भी एक बार मना करते कि एक दो दिन दूध मत लेना, अगर डॉक्टर के पास जाते हो। वैसे तो वो जनरली क्या होता है, वो टैबलेट होती है, वो ज़्यादा आपके प्रॉब्लम्स नहीं होती, लेकिन जिनके ज़्यादा एसिडिटी होती है उनको एक बार खाने के लिए मना किया जाता है कि तेज़ मसाले की चीज़ें मत खाना। वो सब चीज़ें क्या होती है, हमारे एसिड को बढ़ावा देती है। बात आ गई समझ में? चलिए आगे, पीएच एंड टूथ डिके, क्या मतलब है इसका?
क्या मतलब है इसका? Tooth enamel which is hardest substance in our body is corroded when pH of the mouth is below 5.5। इसकी वजह से ही आपके वो क्या होता है, कैविटी, कैविटी जनरेट हो जाती है, ठीक है ना। क्योंकि आपके जो दांत हैं, इस दांतों के ऊपर सबसे हार्डेस्ट चीज लगी हुई होती है, अगर आपको पता हो तो। तो जनरली चीज़ों से ये जल्दी से टूटता नहीं है दांत, सबसे हार्डेस्ट चीज़ होती है वो इनेमल होता है। अगर वो एक बार ख़त्म हो गया ना तो आप देखना दांत तो बस साफ है। काफ़ी बार देखते हैं ना, काफ़ी लोगों के दांत होते हैं वो बहुत ज़्यादा मतलब ख़राब हुए हुए होते हैं, पीलेपन की बात नहीं कर रहा मैं, बहुत ही खुरदरा टाइप में या दो दांतों बीच में, मतलब दांत तो एकदम पास होते हैं लेकिन उनके पीछे खड्डा सा हो गया, लाइक that, इस टाइप की हम इस-, वो सब क्या होता है, कैविटी होती है। उससे होता क्या है कि जो आपका हार्डेस्ट पार्ट है इनेमल जो है, उनकी पीएच जो होती है वो हो जाती है 5.5 से बिलो, तो उसकी वजह से इनेमल क्या हो जाता है, खराब। अब अगर आपके मुंह की पीएच मेंटेन रहेगी तो इनेमल भी बरकरार रहेगा और ये रहेगा तो आपके दांत क्या रहेंगे, सेफ रहेंगे। धीरे धीरे क्या होते हैं, जब 5.5 से कम हो जाए तो उससे आपका दांत एसिडिक नेचर के हो जाएंगे ज़्यादा, और ज़्यादा एसिडिक नेचर होने से आपका जो इनेमल है वो क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। इनेमल जब खत्म हो गया तो आपके दांतों में क्या हो जाएगी, कैविटी। आप भी जानते हो इनेमल हटती कैविटी हो गई होगी, और उसकी वजह से आपके दांत जो है वो टूथ डिके बोलते हैं उसको, दांत धीरे धीरे खराब होना स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो cleaning of the teeth using the toothpaste helps in preventing tooth decay. Toothpaste are basic in nature, therefore neutralization the excess acid in the mouth and thus prevent tooth decay. जो खाना वाना खाते हो मुंह में जो होता है वो एसिडिक कर देता है आपके मुंह को। एसिडिक आपने खुद ने भी कभी महसूस किया होगा कि आपने जिस दिन टूथपेस्ट नहीं किया है मुंह खट्टा खट्टा हो जाता है, किया है? खैर तुम लोगों की तो बहुत अच्छी आदत है, सुबह उठते ही करते हो ना। ये सारे मैंने जब जब पढ़े थे ना, मैंने खुद ने एक्सपेरिमेंट करके देखे थे मेरे ऊपर। मैंने एक दिन पूरे दिन टूथपेस्ट नहीं किया था, सुबह उठा, पानी पिया और फिर मेरे को ये मतलब फील लेना था कि रियली में ऐसा होता है क्या। देन आई फेल्ट कि हाँ यार मुझे ये चीज़ फील हुई उस वक्त कि सच में मुंह में खट्टापन है। आप चीज़ें खाते रहते हो ना कंटिन्यू, फील नहीं होता। आप चीज़ मत खाओ, जैसे आपने सुबह उठते कुछ थोड़ा बहुत खा लिया, ठीक है, आपने टूथपेस्ट नहीं किया। आप सुबह 7 बजे से लेकर दोपहर के एक दो बजे तक सिर्फ पानी पीते रहना, आपके मुंह में खट्टापन आएगा। अगर थोड़े से पानी की अगर कमी होगी ना मुंह में तो आपको फील होगा यार मुंह खट्टा हो रहा है मेरा। अब ये नहीं कि बिल्कुल नींबू जैसा रस आने लग जाए, ऐसा कुछ नहीं होता है, लेकिन खट्टापन महसूस होता है। तो वो चीज़ क्या बताती है कि आपके मुंह की एसिडिटी बढ़ रही है। जब आप मुंह को साफ करते हो तो वो क्या होती है, जितनी भी एसिडिटी एक्सेस में होती है वो निकल जाती है, वो न्यूट्रल कर देती है और मेंटेन कर देती है हमारे पीएच को। बस यही रीज़न, और कुछ नहीं, ठीक है। तो बात समझ में आ गई कि अगर कभी किसी भी किसान के पास जाते हो, किसी फार्मर के पास जाते हो, तो उसको बोलना है you are maintaining the pH of your farm just because of the healthy growth of the your plants. है। अगर कोई दांत जैसे सुबह सुबह मम्मी या पापा अगर सावधानी बरतते हुए, मम्मी यूं ब्रश कर रही है, पापा ब्रश कर रहे हैं, तो दूर से इंग्लिश मत झाड़ना है, ऐसे बोलना दांत साफ कर रहे हो, मुंह में खट्टापन था ना, मुंह में खट्टापन था ना, है ना, एक्सिस में है ना, कैविटी से डरते हो। देखो ये जोखिम अपने उस पे लेवल पे लेना, अदरवाइज क्या हो सकता है, मेरे वाले जूते तो फिर भी थोड़े से ढीले हैं, उनके तो उस वक्त चप्पल होती है जो कि बस निकली हुई तैयार रहती है, इतनी स्पीड से आएगी जितनी स्पीड से तुम सोच नहीं सकते, समझ रहे हो ना? हैं? हाँ, लाइट से भी तेज। इस दुनिया में अगर लाइट से तेज कुछ है तो वो मम्मी की चप्पल है, सीधी आती है और एकदम सटीक निशाने पे आती है। और बच भी गए तो भाई साहब समझ लेना, जो आ रही है ना तो उस चप्पल के आगे आ जाओ तो वो ज्यादा बेटर है, समझ रहे हो ना, क्योंकि बच गए तो वो फिर सोच लेना क्या होगा, न्यूटन के सारे लॉ फेल हो जाएंगे, इतना फोर्स लगेगा बॉडी पे। आइए कभी मार मम्मी जी से, शर्माने की क्या जरूरत है, हमने भी खाई है, मैंने तो डंडे से खाई है भाई, डंडे से, माता ने डंडे से बिठा, लेकिन वो प्यार होता है, वो मार नहीं होती है, प्यार होता है, ठीक है ना। खैर एक उम्र के बाद में समझ में आता है कि वो भी क्या दिन थे। चलिए आगे, अब क्या है, salts and pH of the salt. अब देखो एसिड बेस न्यूट्रल होके कुछ ना कुछ सॉल्ट बनाएंगे। अब वो सॉल्ट कैसे हैं, एसिडिक नेचर के हैं या बेसिक नेचर के, वो उनकी पीएच से पता चलेगी। चलिए हम प्रोसीड करते हैं next. Salts are obtained by the treating an acid with the base. Salt consists of the both positive ion cation and the negative ion. यही होता है सॉल्ट में, यही होगा, ठीक है। The cation are called the basic radical और mostly obtained from the metallic ions. अभी बताऊंगा मैं सारी चीजें। While the anions are called the acidic radical. अब देखो ये सब चीजें क्या है क्या नहीं है मेरे को नहीं पता, लेकिन मैं आपको चीज बता देता हूं, एक मिनट रुको। आपके पास में क्या हुआ, NaOH plus HCl, इसने क्या बनाया, Na plus Cl negative, ये बनाएगा। ध्यान रखना किसी भी सॉल्ट के अंदर, किसी भी सॉल्ट के अंदर जो नेगेटिव पार्ट है वो एसिडिक होता है। क्या होता है, एसिडिक, उसको बोलते हैं एसिडिक रेडिकल। एसिडिक रेडिकल क्यों बोलते हैं, क्योंकि Cl नेगेटिव एसिड से आया होता है, ठीक है। और जो आपका क्या होता है, कैटायन होता है, उसको क्या बोलते हैं, बेसिक रेडिकल। क्या बोलते हैं बच्चा, basic radical. Just because of, क्योंकि जो आपका Na प्लस आया है वो ही है। यहां से देखो H और OH क्या मिला लेंगे, अपना वाटर बना लेंगे। बात आ गई समझ में, इसलिए इनको ये सब चीजें बोली जाती है। ये आप देख सकते हो NaOH और HCl मिलके क्या बना रहे हैं, NaCl और वाटर का फॉर्मेशन कर रहे हैं, ठीक है। चलिए अब सॉल्ट के बारे में बात करते हैं। सॉल्ट क्या होता है, salt is a compound which on dissociation in water yields positive ions other than a hydrogen. Hydrogen के अलावा ये क्या करता है, अपना एक पॉजिटिव आयन देता है सॉल्ट, और क्या करता है, एक नेगेटिव आयन देता है अदर देन हाइड्रोक्सिल आयन, यानी OH नेगेटिव नहीं देता है, लेकिन ये दूसरा कोई ना कोई क्या कहेगा, नेगेटिव आयन देगा। यानी सीधी सी बात है, NaCl को मैंने क्या किया, वाटर में डाला, वाटर में डाला तो मुझे क्या मिलेगा, Na प्लस और Cl नेगेटिव। तो Na प्लस मेरा क्या हो गया, एक पॉजिटिव आयन हो गया, और Cl नेगेटिव भी क्या हो गया, एक नेगेटिव आयन हो गया। लेकिन Na प्लस H प्लस से अलग है और Cl नेगेटिव OH नेगेटिव से अलग है। इज दैट क्लियर? ये बात समझ में आ गई। चलिए अब फैमिली ऑफ सॉल्ट, इनका भी परिवार होता है, पता है ये बात, ये भी पारिवारिक रूप से बंधे हुए होते हैं, बीवी बच्चे वाले होते हैं ये भी। Salts can be classified into the following types. इनको निम्न तरीके से हम क्या कर सकते हैं, क्लासिफाई कर सकते हैं। एक तो होते हैं नॉर्मल या न्यूट्रल सॉल्ट, ये वो सॉल्ट होते हैं जिनकी पीएच क्या होती है बच्चा, सेवन होती है। नॉर्मल या न्यूट्रल सॉल्ट कौन से होते हैं, जिनकी पीएच सेवन होती है। दूसरी बात ये, ये हमेशा स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से मिलके बने हुए होते हैं। स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से मिलके हुए होते हैं। देख लेते हैं, salt form by the complete replacement of the replaceable hydrogen ions of an acid by a metal ion, ammonium और हाइड अमोनियम आयन थोड़ी ना होगा भैया, गलत लिखा हुआ है, एक मिनट, ठीक है ना, ये कर लो, ठीक है। ये नॉर्मल सॉल्ट होते हैं जैसे NaCl, Na2SO4, Na3PO4, NH4Cl और कौन सा है आपका K2CO3। ये सब क्या है आपके नॉर्मल सॉल्ट हैं। A neutral salt arises due to the neutralization of the reaction. Here the salt of strong acid and strong base combined to form such salt show the neutral pH 7। यानी न्यूट्रल पीएच कितने पे होगी, सेवन पे होगी। सेवन पे होगी, इसका मतलब क्या है कि जो सॉल्ट होगा वो अपना कंप्लीट न्यूट्रलाइजेशन कर देगा, जहां पे न तो H रहेगा न OH रहेगा, ठीक है। इससे जो साल्ट बनेंगे वो कौन से होंगे, न्यूट्रल साल्ट होंगे, और उनकी पीएच कितनी होगी, सेवन होगी। बात आ रही है समझ में? चलिए अब क्या है, अब हमारे पास में आता है नेक्स्ट सॉल्ट। कौन सा आता है, नेक्स्ट सॉल्ट आता है बच्चा, एक मिनट। अब आता है आपके पास में एक और सॉल्ट, कौन सा है ये, सोडियम कार्बोनेट है। ये हमारे सिलेबस में है। सोडियम कार्बोनेट कौन सा होता है, कौन सा होता है, वॉशिंग सोडा होता है। कौन सा होता है बच्चा, वॉशिंग सोडा होगा तो नेचर कैसा होगा, basic nature. Very good. Basic nature क्यों होता है, क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग बेस और वीक एसिड से मिलके बना हुआ होता है, ठीक है ना। तो इसकी पीएच क्या होगी, सेवन से ज़्यादा, सेवन से ज़्यादा होगी, ठीक है। बस ये चीज़ें हम पढ़नी है, वन बाय वन इसको पढ़ लेते हैं। चलो मैं इसको इधर कर लेता हूँ।
क्या है? Sodium carbonate exist as the anhydrous and also as a hydrated salt. Hydrated कैसा होगा? ये ऐसा होगा। हाइड्रेटेड का मतलब क्या है? इसमें वाटर क्रिस्टल के रूप में है, वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन है, और ये एनहाइड्रस है मतलब इसमें वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन नहीं है। अब आगे देखो, known as the washing soda while the anhydrous salt is called the soda ash. बात आ गई समझ में? यानी अगर आपका हाइड्रेटेड है तो कैसा होगा? वॉशिंग सोडा, और अगर क्या हुआ एनहाइड्रस हुआ तो सोडा ऐश। ठीक है बेटा, चलिए manufacturing of sodium carbonate. Sodium carbonate की मैन्युफैक्चरिंग कैसे होती है अब ये देख लेते हैं। घर पे बनाना पड़ जाए कभी, है ना, सर्फ वर्फ कभी बनानी पड़ जाए, साबुन बनानी हो, पता तो हो अपने को। Sodium carbonate is usually made by the ammonia soda process और सॉल्वे प्रोसेस, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सॉल्वे प्रोसेस ध्यान में रखना है, ये किसके थ्रू बनता है? सॉल्वे प्रोसेस एक नंबर में पूछा जा सकता है। The raw material of this process are the common salt, ammonia, limestone. अभी हम देखेंगे इसकी रिएक्शन, तब देखना। अब इसमें क्या होता है, when carbon dioxide is passed into a concentrated solution of, uh, solution of the brine saturated with ammonia. क्या मतलब है इसका, बता सकता है कोई? ब्राइन सैचुरेटेड विद अमोनिया बताओ। लिखो होमवर्क, लिखो होमवर्क, पता करके आना है कि ब्राइन सैचुरेटेड विद अमोनिया क्या चीज होती है। ठीक है, ये आपका होमवर्क है। ब्राइन सैचुरेटेड क्या होती है ये आपको पता करके आना है, ठीक है ना, फिर मैं आपसे बात करूंगा। With ammonia, ammonium bicarbonate is produced. Ammonium bicarbonate, the ammonium bicarbonate then reacts with the common salt forming the sodium bicarbonate. अब देखो NH4OH है, इसके साथ में क्या हुआ, H2CO3 रिएक्ट किया, क्या बना हमारे पास में, अमोनियम बाइकार्बोनेट और वाटर बना। बात आ गई समझ में, ठीक है। अब क्या हुआ कि अमोनियम बाइकार्बोनेट है, उसको आपने किया एक कॉमन सॉल्ट के साथ में रिएक्ट कराया, तो आपके पास क्या बना, सोडियम बाइकार्बोनेट और अमोनियम क्लोराइड। अब देखो sodium bicarbonate being slightly soluble, ये क्या होता है, स्लाइटली सोल्यूबल होता है, मतलब कंप्लीटली सोल्यूबल नहीं होता। In presence of sodium ion get precipitate. अब जब आपके सामने कोई सोडियम आयन होगा तो वहां पे क्या हो जाएगा, ये प्रिसिपिटेट बना लेगा, मतलब वो क्या करेगा वहां पे सोल्यूबल नहीं होगा, ठीक है। Precipitated sodium bicarbonate is removed by the filtration and change into sodium carbonate on the heating. सीधा सा मतलब ये है कि आपका जो ये सोडियम बाइकार्बोनेट होता है ना, ये क्या होता है, स्पेरिंगली सोल्यूबल। स्पेरिंगली सोल्यूबल का मतलब है बहुत कम सोल्यूबल होता है। और Na प्लस आयन की प्रेजेंस में ये क्या बना लेता है, पीपीटी बना लेता है। इस पीपीटी को आप क्या करते हो, अलग करते हो, उसको ड्राई व्राई करके अच्छे से सुखा लेते हो, फिर इसको क्या करते हो, हीट करते हो। हीट करते आपको क्या मिलता है, सोडियम कार्बोनेट, वाटर और बात आ गई समझ में, ठीक है। सबसे पहले क्या हुआ बच्चा, प्रोसेस को पूछ ले तो अमोनियम हाइड्रोक्साइड का आपने क्या किया, एच टू सी ओ थ्री के साथ में रिएक्ट कराया तो क्या बना, अमोनियम कार्बोनेट बना। अमोनियम कार्बोनेट को हमने क्या किया, एन ए सी एल के साथ में रिएक्ट कराया तो क्या बना, सोडियम बाइकार्बोनेट। उसको हमने क्या किया, फिल्टर किया, फिल्टर करते उसको हीट किया, हीट करते क्या बन गया, सोडियम कार्बोनेट, कपड़ा धोने वाला, ठीक है ना। तो अब ये सब चीज़ें हम आराम से घर पे कर सकते हैं और बना सकते हैं, ठीक है। चलिए, मतलब मुझे कभी ज़रूरत हो तो मैं आपसे मंगवा सकता हूँ बनवा के। अब देखो ये क्या है, सोल्वे प्रोसेस किस तरह से काम कर रहा है वो देखो। सोल्वे प्रोसेस में क्या हो रहा है कि ammoniacal brine reacts with carbon dioxide. Ammoniacal brine कौन सा होगा बताओ तो सही, अभी भी देख लो सामने ही है, ठीक है। ये क्या होंगे, इसको आपने क्या किया, सी ओ टू के साथ में रिएक्ट कराया तो क्या मिला आपको, अमोनियम क्लोराइड और N A H C O three, N A H C O three, sodium bicarbonate. अब सोडियम बाइकार्बोनेट को आपने क्या किया है, हीट किया है तो क्या मिल गया, ये मिल गया। वही चीजें हम करते आ रहे थे। अब थर्ड स्टेप में क्या किया, sodium carbonate is recrystallise by dissolving in water to get washing soda. अब इसका मतलब क्या हुआ, N A two C O three को आपने क्या किया, एच टू के साथ में रिएक्ट कराया तो ये क्रिस्टल के रूप में आ गया। वाटर क्या आ गया इसमें, क्रिस्टल के रूप में आ गया, डॉट टेन एच टू ओ। अब आपने क्या किया है, limestone is heated to obtain C O two. अब आपने क्या किया है, सी ए सी ओ थ्री को हीट किया है यहाँ पे, तो सी ओ टू मिला आपको। अब आगे बताओ, the quick lime is dissolved in water to obtain क्या होगा, स्लैक लाइम विट इज <coughs> पढ़ो बेटा क्या हो रहा है, आपने सी ए ओ को एच टू के साथ रिएक्ट कराया तो आपके पास क्या बना, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। इस कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को जब अमोनियम क्लोराइड से रिएक्ट कराओगे तो क्या बनेगा, C A C L two, N H three और एच टू ओ। बात आ गई समझ में। और ये जो अमोनिया आपको यहाँ पे यूज हुई है, मतलब जो बन रही है वो कहाँ यूज होती है, फर्स्ट स्टेप में यूज होती है। बात आ रही है समझ में। इस तरह से आपका सोल्वे प्रोसेस करवाया जाता है। इज दैट क्लियर? अगर आपसे आज मैं कह दूं कि भैया मुझे बना के ला के देना घर से वॉशिंग पाउडर निरमा बना के ला दोगे, हैं? बना सकते हो? अरे कॉपी में तो बना सकते हो ना, बस।
ये लो। अब देखो प्रॉपर्टीज, प्रॉपर्टीज क्या है? Sodium carbonate is a white crystalline solid which can exist as the anhydrous salt, यह भी हमने पढ़ा है। और ये कैसा हो सकता है? मोनोहाइड्रेटेड भी हो सकता है, हेप्टा, मोनो हेप्टा, ये सब जानते हो ना आप। मोनो वन के लिए आता है, हेप्टा किसके लिए आता है? सेवन के लिए आता है, डेका किसके लिए आता है? टेन के लिए आता है। बस इस तरह से इसको आप यूज कर सकते हो। जो कि टेन वाला होता है वो कौन सा होता है? डेका हाइड्रेटेड जो होता है वो कौन सा होता है? वॉशिंग सोडा होता है, ठीक है ना। Sodium carbonate is readily soluble in water. On heating dehydrated salt gradually loses water into finally give the anhydrous salt, जो कि होता है सोडा ऐश। बात आ गई समझ में? यानी सोडियम जो हाइड्रेटेड है उसको आप क्या करोगे, हीट करोगे तो आपको क्या मिलेगा? सोडा ऐश मिलेगा, जो क्या होता है N A two C O three. बात आ गई समझ में? बस यही चीज़ बताई गई है। ये दस है, इसको आपने क्या स्ट्रांगली हीटेड किया तो आपको कौन सा मिला? एक वाला मिला। फिर इसको फिर हीट किया तो क्या मिला? सोडा ऐश। स्ट्रांगली हीट ही तो कर रहे हैं हम बार बार, ठीक है। ये अब इसका यूज क्या होता है बताओ? ग्लास बनाने में यूज, मतलब ये मान लो कि ये दो नंबर का क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है कि आपके पास में जो आपका होता है क्या ये सोडियम कार्बोनेट, वो कहाँ पे यूज होता है? तो बताओ manufacturing of glass, washing purpose, जो भी आपके कपड़े होते हैं लॉन्ड्रीज में वहाँ यूज होता है। इसके अलावा बताओ for the manufacturing of the other sodium component like the sodium silicate, sodium hydroxide, borax, hypo like that, ये ठीक है ना। ये मतलब आगे जाके आप पढ़ोगे तब आपको क्लियर होगी ये चीज़ें क्या होती है, बट अभी के लिए आपको ध्यान रखना है हाउस होल्ड में अगर क्लिनजिंग जो एजेंट होता है वो यही होता है। घरों के अंदर कपड़े वपड़े धोने के लिए यही क्लिनजिंग एजेंट होता है। जनरली हम, हम फर्श भी इसी से साफ करते हैं, ठीक है। अब in a paper of the soap detergent जो आप देखते होंगे कहीं पे आप, अ, ट्रैवलिंग वगैरह करते हो तो पेपर सोप मिलती है, वो भी इसी से बनी हुई होती है, ठीक है। For the softening of water आपको ये बता दिया जाए कि जो आपका वाटर होता है, हार्ड वाटर जो होता है, उसको सॉफ्टनिंग के लिए भी इसका यूज किया जाता है, ठीक है ना। उसमें क्या होते हैं, जो कार्बोनेट होते हैं उनको क्या कहते हैं, प्रिसिपिटेट, क्योंकि ये सॉल्यूबल तो होते नहीं है, इनको प्रिसिपिटेट कराने के काम में लिया जाता है। बात आ गई समझ में। और a mixture of N A two C O three and K C O three are used in the fusion mixture, ये भी आगे आएगा जब आपको मैं बता दूंगा टाइम आने पे, अभी के लिए आपको याद रखना है, ठीक है ना। और इसका टेक्सटाइल यूज में भी होता है और पेट्रोलियम रिफाइनिंग में भी इसका यूज होता है। तो ये इतने सारे आपके क्या है इसके यूजेज हैं जो कि आपसे पूछा जा सकता है, पूछेंगे तो आप बता सकते हैं, इतना मैं उम्मीद कर सकता हूँ आपसे, ठीक है बेटा। चलें आगे। अब कौन सा है, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट या फिर सोडियम बाइकार्बोनेट, कौन सा होता है ये वाला, कौन सा होता है बताओ? बेकिंग सोडा। वो कौन सा होता है? कपड़ा धोने वाला सोडा। और ये कौन सा होता है? केक बनाने वाला सोडा, ठीक है ना। केक वेक में बेकिंग सोडा में इसका यूज किया जाता है, ठीक है। अब इसके बारे में क्या बताऊंगा आपको, बताओ। ये सारी कहानी वैसी नहीं लग रही है आपको, लगभग वैसी नहीं लग रही। फिर सोडियम बाइकार्बोनेट बनाना हो तो मैं बना सकता हूँ ना, उस वाले प्रोसेस से भी बना सकता हूँ।
सोडियम बाइकार्बोनेट को तो मैंने हीट किया था, अगर मैं हीट ना करूँ तो मेरा बन चुका है। और अगर मैं ये हो मेरे पास में जैसे कपड़े धोने वाला है तो उसमें क्या करूँ मैं एच टू ओ के साथ में सी ओ टू रिएक्ट करवा दूं तो ये बन जाएगा मेरे पास में। सिमिलर ये दोनों से। अब आप देख सकते हो in an industrial scale sodium hydrogen carbonate is obtained as in the intermediate product of the Solvay process. ये इंटरमीडिएट ही तो था, फाइनल प्रोडक्ट से पहले जो आएगा वो intermediate, the manufacturing of the sodium carbonate. बस सीधी सीधी सी बात है। तो इसके बारे में कोई ज़्यादा आपको मेरे को नहीं लग रहा है कि बताने की ज़रूरत है। अभी अभी हमने ये सब चीज़ें बात की है, अभी अभी हमने क्या कि इनके बारे में बात की है और ये समझ चुके होंगे। और फिर भी आपको लगता है कि नहीं सर हमें प्रॉब्लम आ रही है तो एक काम करना बेटा, बुक होगी, बुक में है ना ये, दो बार तीन बार लिखना और सबमिट करवा देना मुझे, डाउट मैं क्लियर कर दूंगा, ठीक है ना। तो ये आपका होमवर्क है, इसको आपको करना है। किसी को प्रॉब्लम तो नहीं है होमवर्क में? हाँ बेटा, होनी भी नहीं चाहिए। अब बात करते हैं इसकी प्रॉपर्टीज़ की। प्रॉपर्टीज़ की मतलब इतना वो नहीं है कि भी आपको मैं होमवर्क देना चाहता हूँ, कहने का मतलब है कि भी इसमें प्रॉब्लम कुछ नहीं है, आपको एक दो बार लिख के देखना है तो प्रैक्टिस ही तो करनी है, तो वो आप कैसे भी करके देख सकते हो, ठीक है ना। चलिए अब क्या होगा, प्रॉपर्टीज क्या है इसकी। Sodium hydrogen carbonate is a white crystalline, white colour का होता है and having the density about the 2.2 gram per M L, ठीक है ना, ये इसकी प्रॉपर्टी होती है। इसके आगे क्या है, it has alkaline taste and it is sparingly soluble in water. ये वाटर के अंदर क्या होता है, स्पेरिंगली सॉल्युबल मतलब कम सॉल्युबल होता है, जल्दी से सॉल्युबल नहीं होता है। The solubility of the sodium hydrogen carbonate increases with the rise of the temperature. ये तो भैया दुनिया का सत्य है, आप एक आगे भी जाके पढ़ोगे आप, जब आप किसी सॉलिड को किसी, अ, लिक्विड के अंदर डिसॉल्व करा रहे हो, सॉलिड को लिक्विड में डिसॉल्व करा रहे हो, तो हमेशा ध्यान रखना टेम्परेचर बढ़ा दो सॉल्युबिलिटी बढ़ जाएगी। टेम्परेचर बढ़ा दो सॉल्युबिलिटी, क्यों? टेम्परेचर बढ़ाने से मॉलिक्यूल्स के बीच में क्या होता है, गैप बनता जाता है और वो उसके अंदर डिसॉल्व होता जाता है। इसी का रीजन है कि आपकी जो चीनी है, शुगर है, वो ठंडे पानी में देरी से घुलती है, जबकि गर्म पानी में बहुत इजीली डिसॉल्व हो जाती है। नींबू पानी बनाते हो तो देखते हैं ना हम ये सब चीज़ें, थोड़ा सा अलग से पानी लेके उसमें डिसॉल्व करके फिर पानी ठंडा मिलाते हैं उसमें, रीज़न यही है उसका, ठीक है। अब यूज़ क्या हो सकता है, बेकिंग पाउडर की तरह एक्सटिंग्विशर क्या होते हैं, एक्सटिंग्विशर, फायर एक्सटिंग्विशर, बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स में वो लाल वाला लगा होता है ना, उसके अंदर भी इसका यूज़ होता है। हाँ कैमरे में आ नहीं रहा है, ये दिखा भी सकते हैं, यहाँ पे है अपने पास में, ठीक है ना। तो जो अपनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स होती है ना उसके अंदर इसका यूज़ होता है। मेडिसिन में इसका क्या होता है, मेडिसिन में भी इसका यूज़ होता है। कैसे? एंटीसेप्टिक के रूप में, माइल्ड एंटीसेप्टिक होती है ये। और दूसरा, जब आपकी एसिडिटी बढ़ जाती है तो आप इसका भी यूज़ कर सकते हो, एसिडिटी बढ़ने पे आप इसका भी यूज कर सकते हो। बात क्लियर है, चलें आगे। It is a reagent in the laboratory, ये लेबोरेटरी में भी इसका काम में लिया जाता है। लेबोरेटरी में कैसे, ये सब चीज़ें थोड़ी सी एक्स्ट्रा लिख दी गई है, बट ये टाइम आने पे आपको बता दी जाएगी, ठीक है ना। लेबोरेटरी में कैसे, कहाँ कैसे, आगे पढ़ोगे तब आ जाएगी। ये यहाँ तक क्लियर है।
आगे चला जाए या यहीं पे रोक दिया जाए? हाँ जी चलें आगे, देख लेते हैं। चलो अब आता है हमारे पास में कौन सा, सोडियम हाइड्रोक्साइड। ये क्या होता है? बेसिक नेचर का होता है। पहली बात तो ये बेसिक नेचर का है, सोडियम हाइड्रोक्साइड है तो। अब इसका काम क्या है कि sodium hydroxide is commonly called caustic soda. ये कास्टिक सोडा होता है हमारे पास में, इसको कास्टिक सोडा बोलते हैं because it is corrosive action on animal and the vegetable tissues. जला देता है ये, कोरोजिव नेचर का होता है ना, इसकी वजह से। अब क्या होता है, large quantity of sodium hydroxide is prepared on the electrolytic process called the chlor alkali process. ध्यान रखना, अगर इसको बहुत ज्यादा अमाउंट में हमें बनाना है तो कौन सा यूज करना होगा, क्लोर एल्कली प्रोसेस यूज करना होगा। Here chlorine gas is given to at the anode and hydrogen. ये तुम्हें पता है क्या इलेक्ट्रोलाइसिस कैसे होता है इसमें, इसके बारे में पता है ना? ये उसी प्रोसेस से बनाया जाता है, उसको क्या बोलते हैं बच्चा, क्लोर एल्कली प्रोसेस बोला जाता है। बात है कि समझ, इसकी प्रॉपर्टीज क्या है बता सकता है कोई फटाफट? क्या होगा? अरे सामने लिखी हुई है, बोलना शुरू करो, नहीं बोलोगे तो मैं देख लेना दस बार नहीं सीधा बीस तीस बार लिखने को दूंगा, लिख लोगे? हिम्मत है? बोलो चलो। हाँ कैसे? एग्जैक्टली ये बहुत ज़्यादा मतलब स्टेबल नेचर का होता है, हीट देने पे भी जल्दी से टूटता नहीं है, इनके बीच में स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग होती है, ठीक है। It is highly soluble in water and consider amount of the heat is involve due to the formation of the number of hydrateds. क्यों? क्योंकि जब आपके पास में इसको जब आप उसमें डालते हो, किसमें, वाटर में, तो हाइड्रेटेड फॉर्म भी बनाता है, और वैसे भी इसमें क्या होता है, सोल्यूबल होता है। क्यों? क्योंकि जब इसका बॉन्ड ब्रेक होगा तो इस पर हाइड्रेशन एनर्जी इफेक्ट कर जाएगी। बात आ रही है समझ में? तो इसकी वजह से जो आपका सॉल्यूशन होगा वो कैसा होगा, बेसिक नेचर का होगा। ये बात आ गई समझ में। अब चलिए आगे, the aqueous solution of sodium hydroxide is strongly alkaline due to the complete dissociation into NaOH। ये चीज अभी बताइए आपको। आगे क्या है, sodium, solution of the sodium hydroxide is soapy to touch. Soapy to touch का मतलब क्या है, मुलायम होता है ये, टच करने पे कैसा होता है, it has bitter taste, obviously alkaline है तो ऐसा ही होगा। When a concentrated sodium hydroxide comes into contact with the skin, it breaks down the skin and flesh to the pasty mesh. मतलब क्या हुआ इसका, अगर आपके पास में कंसंट्रेटेड NaOH अगर वो अपने हाथ पे गिर गया तो अपनी हाथ क्या होगी, स्किन जल जाएगी, या मैं कह दूं जो अपना यहाँ पे जो है फ्लैश है वो क्या करेगा, पिघल जाएगा एक तरह से, समझ रहे हो, उसका पेस्ट टाइप में बन जाता है, समझ रहे हो। इसलिए जो होते हैं इनको कंसंट्रेटेड को लेबोरेटरी में जब यूज करते हैं तो हाथ में ग्लव्स पहन के यूज करते हैं। क्या करते हैं बेटा, ग्लव्स पहन के यूज करते हैं, डायरेक्टली इसका यूज नहीं करते हैं, ठीक है। चलिए आगे पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्या है हमारे पास में, इसका मेन काम क्या है बता सकते हो? चलो आपका एक काम देता हूँ, आज का होमवर्क है आपका, ठीक है, ये आपका होमवर्क है जो खुद से करना है आपको। सोडियम हाइड्रोक्साइड का यूज जो है आपके सामने लिखे हुए हैं, लेकिन ये आपको खुद से लिखने हैं घर से, ठीक है ना, इनको याद करके आना है। बात आ गई समझ में, ठीक है ना, ये आपका होमवर्क है। चलिए और बाद में इसकी बात करेंगे। और अब बात करते हैं हम आगे, प्लास्टर ऑफ पेरिस क्या होता है? प्लास्टर ऑफ पेरिस बेटा क्या होता है? प्लास्टर ऑफ पेरिस जब अपने किसी के लग जाती है तो उसका जो प्लास्टर होता है वो प्लास्टर ऑफ पेरिस से किया जाता है। उसके अलावा जो अपने दीवारों पे जो फॉल सीलिंग वगैरह जो हम करवाते हैं, है ना, वो सारी चीज़ें यहीं से आती है। अब देखो प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला क्या होता है, C S O four dot half H two O, C S O four dot half H two O इसका फॉर्मूला होता है। याद रखना, ये पूछा जा सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। Calcium sulphate with half molecule of water per molecule of the salt is called plaster of Paris, ये इसकी डेफिनेशन है। यानी एक मॉलिक्यूल के अंदर कितना हो, हाफ मॉलिक्यूल किसका हो, वाटर का हो, वो क्या होगा आपके पास में, प्लास्टर ऑफ पेरिस। अब इसका आगे पढ़ो क्या है, water of crystalline, when crystals of the certain salt are formed they do so with a definite number of the molecules of the water chemically combined in a definite proportion. यानी किसी भी सॉल्ट का जब आप क्या होते हैं हाइड्रेटेड फॉर्म बनता है तो उसमें एक फिक्स नंबर पे उसका क्या होता है, हाइड्रेशन होता है, वहां पे मॉलिक्यूल जुड़ता है। जब हम पीछे पढ़ते हैं एक मॉलिक्यूल छह मॉलिक्यूल वाटर के जुड़े थे, दस भी जुड़ रहे थे, लेकिन यहाँ क्या होता है, water of crystallization is the number of the water molecules chemically combined in a definite molecular proportion. यानी वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन का मतलब ये हो गया कि आपके पास में डेफिनेट आपका मॉलिक्यूल है, उसके साथ में एक फिक्स अमाउंट वाटर क्या कर पाएगा, वहां पे केमिकली कंबाइंड हो पाएगा, जिसको डॉट करके लिखते हैं हम, डॉट करके लिखते हैं। जितने मॉलिक्यूल्स उसके साथ जुड़ रहे हैं उसको क्या बोलते हैं, वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन बोला जाता है, ठीक है। With the salt in the crystalline state, this water is responsible for the geometrical shape and colour of the crystals. यानी वो आपके पास में किस टाइप का क्रिस्टल बना रहा है, उसकी ज्योमेट्री कैसी होगी, उसकी शेप कैसी होगी, ये वाटर ही डिसाइड वहां पे करता है। जैसे अपने पास में फिटकरी होती है, उसमें क्या होता है, हाइड्रेटेड फॉर्म में अगर बात करें तो उसके अंदर भी वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन होता है। बात आ गई समझ में। चलिए अब देखिए, remember a substance containing water of crystallization is called the hydrous salt, क्योंकि उसमें क्या होता है, वाटर होता है, और अगर वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन नहीं होगा तो क्या होगा, एनहाइड्रस होगा। This water can be expelled by the heating and then salt is said to be anhydrous. अब जब आपके पास में वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन डॉट के रूप में है, आपने उसको हीट किया तो वो क्या कर सकता है, बाहर निकल सकता है, और बाहर निकलते उसको बचा हुआ सॉल्ट को क्या बोल देंगे हम, एनहाइड्रस सॉल्ट। बात आ गई समझ में, ये क्लियर है? चलें आगे।
चलिए बच्चा, अब क्या है आपके पास में प्रिपरेशन। इसकी प्रिपरेशन कैसे की जाती है, इसकी प्रिपरेशन कैसे की जाती है बेटा देखो, plaster of Paris is prepared by the heating gypsum. अब आपके पास में पता होना चाहिए कि जिप्सम का फॉर्मूला क्या होता है। ये जिप्सम होता है, उसको आप क्या करते हो, 120 डिग्री पे हीट करते हो। ये रहा जिप्सम को मैंने हीट किया, हीट किया तो मुझे ये मिला, ठीक है ना, ठीक है। ये किसमें होता है, ये एक आपकी मतलब स्पेशल टाइप की फर्नेंस होती है, उसके अंदर इसको यूज किया जाता है। बड़े बड़ी वो क्या बोलते हैं उसको, इंडस्ट्री में बड़ी बड़ी अपने पास में फर्नेंस होती है एक तरह की, ठीक है ना, उसके अंदर इसको यूज किया जाता है। और इसको क्या करते हैं, पार्शली डिहाइड्रेटेड करते हैं। आप देख सकते हो एक मॉलिक्यूल निकल चुका है यहाँ से, एक रह गया है, पहले दो थे। इसको बैलेंस करने के लिए हमने लिखा है, लेकिन अभी दो में से एक तो गया ना, बात आ रही है समझ में। तो इस तरह से हम इसको करते हैं। अब क्या करते हैं, temperature should be kept below 140 degree, otherwise वो क्या करेगा, बचा हुआ वाटर है वो भी एक्सपेल्ड आउट कर जाएगा, ठीक है ना। इस चीज से आपको बचना है। और क्या होता है, पार्शियली रिड्यूस हो जाता है क्योंकि वाटर वहां से निकल चुका है। बात आगे समझ। अब इसकी प्रॉपर्टीज की बात करो, it is a white powder and mixed with the water one third of its mass. जितना इसका मास होगा उसके वन थर्ड मास के बराबर इसको क्या करेंगे हम वाटर के साथ में मिक्स करेंगे। It evolves heat and quickly sets to the hard porous mass with the five to fifteen minutes, यानी फाइव टू फिफ्टीन मिनट्स इसको क्या करेंगे हम वाटर के साथ में रख देंगे तो ये एक हार्ड बना लेता है। और इतना हम भी जानते हैं कि जो हमारे प्लास्टर बनते हैं हाथ पैरों पे बनते हैं, उसको जैसे ही वो लगा के दस से पंद्रह मिनट बाद आप देखते हो बहुत ज़्यादा वो क्या हो जाता है, स्ट्रिक्ट हो जाता है। वो यही रीजन होता है इसका, ठीक है। और क्या है इसमें मोल्ड कंप्लीटली, कहने का मतलब ये है कि आपके पास में ये है, क्या है, प्लास्टर ऑफ पेरिस है, आपने इसके अंदर क्या किया, वाटर को ऐड करवाया, तो आपके पास क्या बना, जिप्सम बन गया वापिस। प्लास्टर ऑफ पेरिस के साथ में आपने क्या दिया, वाटर दिया, तो क्या बन गया, जिप्सम बन गया। और ये जिप्सम जो है वो क्या करता है, हार्डनिंग कर देता है। बात आ गई समझ में। बनाते हैं इसको उल्टे प्रोसेस से और यूज करते हैं सीधे प्रोसेस से। इस तरह से ये आपका पूरा है। First step is called the setting stage and the second stage is hardening stage. ये हार्डनिंग दे रहा है इसको, ठीक है। The setting of the plaster of Paris is crystallise by the sodium chloride. यहाँ सोडियम क्लोराइड का यूज होता है सेटिंग प्रोसेस के अंदर, ठीक है। ये चीज है, while it is reduced by the borax और एलम। क्या ये बात समझ में आई? ठीक है, नहीं आई बेटा समझ में? देख बेटा ये क्या होगा, यहाँ पे जो आप ये सेटिंग प्रोसेस करवा रहे हो, यहाँ पे हम NaCl का यूज करेंगे। क्या करेंगे, NaCl का यूज करेंगे। NaCl जो है वो हेल्प करेगा आपको प्लास्टर ऑफ पेरिस को जिप्सम में कन्वर्ट होने के लिए, ठीक है। अब ये जो हार्डनिंग जो है ना, ये जो हार्डनिंग है ये इस प्रोसेस में ही होती है, ठीक है। बट होता क्या है कि while it is reduced by the borax और एलम, रिड्यूस कब होता है? जब इससे वाटर निकल रहा होता है। मतलब सेटलिंग का मतलब हो गया कि इसमें वाटर मॉलिक्यूल ऐड हो रहा है, जब तो यूज करेंगे NaCl का, लेकिन जब रिड्यूस हो रहा होगा यानी H2O जब निकल रहा होगा तो वो किसके थ्रू निकलता है? बोरेक्स और एलम। इज दैट क्लियर? चलें आगे। यूज कहाँ होता है इसका? टूटी हुई हड्डियों को जोड़ने में, ये रहा। और क्या होता है इसका? जो भी स्टेचूज वगैरह होती है उनके लिए यूज किया जाता है, डेंटिस्ट्री में यूज किया जाता है, दांत वांत बनाने के लिए, हार्ड हो जाता है ये, जो दांत वगैरह बनाते हैं ना आर्टिफिशियल, उसमें भी यूज होता है। सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स और अपने टॉयज जो आते हैं आजकल, तो शायद आपने नहीं देखे होंगे, लेकिन पहले मिट्टी के जो आते थे टॉयज आते थे जिसमें कलर वलर हुआ था, मेले मेलों में मिलती थी वो चीज़ें, ठीक है ना, वो सब चीज़ें इससे होती है। In making the black board chalks and statues, जो आपने देखे भी होंगे नॉर्मली, ठीक है ना। और क्या होता है कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में, जैसे कि आपके घर में फॉल सीलिंग वगैरह जो आप यूज करवा रहे हो, है ना, पुट्टियां वगैरह करवाते हो, वो सब इसी का ही एक क्या है, रूप है। बात आ गई समझ में? चलें आगे, हो गया क्या? चलो, शायद एक रह चुका है ना, ब्लीचिंग पाउडर, ब्लीचिंग पाउडर रह गया, कोई नहीं, वो नेक्स्ट उसमें कर लेंगे क्लास में, ठीक है ना। नेक्स्ट क्लास में हम कुछ क्वेश्चंस भी कर लेंगे दो दिन तक, उससे हमारा हो जाएगा, ठीक है। तो बेटा आज के लिए इतना ही है, ये आपका चैप्टर जो है वो कंप्लीट हो चुका है, मतलब थ्योरी पार्ट, बाकी एक आधा टॉपिक है वो अपन कल बात करेंगे उस पर, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।